आपको उस पे रहम आगे, आपको उसको प्राइमिनिस्टर बना दिया, उसने क्या किया, वो कह रहा था मैं चाय बेचता था, आज क्या किया उसने देश बेचा, इसी पान बेचने वाले को बना दिया होता प्राइमिनिस्टर, कम से कम पूछ के तो चूना लगा था, इस आद बाद क्या कोई लीडर आपको मिला क्या इस शहर को गयादत की जवर्वत नहीं है क्या इस शहर में एक मजबूत कायद नहीं चाहिए क्या इस शहर में कमर अलिस्लाम के खाबों की ताबीर नहीं चाहिए और अगर कमर इसलाम पैदा करना चाहते हो तो मैं कहता हूँ इस मर्तबा गल्दी मत दरना और आज के गौर के इस हजी मुच्छाम इंशान को पूरी टाकत के साथ यासिर उस्ताद को जितवाने की कोशुश कर देए इस वी के संबली में जाकर अपने मसाइल को उठाने वाला लीडर देए और हर तरह के गीदर से तकराने वाला लीडर देए जिसका नाम है नासिर उस्ताद This video presented by Alsharay PU College for Boys and Girls, MSK Mill Road, Alsharay PU College for Girls, Mijgori Road, Gulbarga Girls PU College, Basweshwar Colony, Alsharay B.Sc. Degree College for Girls, Yadullah Colony, and Happy Days Play School, Old Jewargi Road और शेर बनकर शेर कोर्ट दीदिए यह मैं आपसे नासिर उस्ताद साहब के लिए अपील करने है मुल्क के हालाग को आप अच्छी तरह से जानते हैं अलेक्शन की सियासत से भी आप वापी मैं थोड़ी संजीदा बातें करूँगा आप से आपके जजबात से खेलूगा नहीं और मुझे उमीद है कि यह संजीदा बातें आप आसानी से हजम भी कर लेंगे और डिकार भी नहीं देंगे बिरादराने मुझेरम अलेक्शन होता क्यों है और हर पांच साल के बाद यह रिवाईस क्यों होता है मुल्क जब तक गुलाम था तब तक आपके हाथ में न अलेक्शन था न असलेक्शन था मुल्क की आजादी के बाद अलेक्शन आया और सलेक्शन आया इसलिए कि इस मुल्क का समिधान इस मुल्क का दस्तूर 1947 के बाद 26 जनवरी 1950 को जो पार्लिमेंट की सभापटन पर डाक्टर भीम रावा अमबेटकर साहथ के जरीये रखा गया वहीं दस्तूर हिंद, हिंदुस्तानियों को दस्तूर के दाइरे में रहत दर आजादी के साथ जीने की जमानत देता है 1947 से पहले आप ओट नहीं दे सकते थे इसलिए कि देश गुलाम था और 1947 के बाद मुल्क के दस्तूर में इस मुल्क की पिस्मत आप हिंदुस्तानियों के हवाले करते पांच साल के लिए इस चोकीदार चुनीए पर्मानिन चोकीदार नहीं होना चाहिए पांच साल के लिए चुनीए और टेस्ट की दिए नेताओं को नेता बनने के लिए अपने को नहीं चुनना है इसलिए कि इन नेताओं की जो हैसियत है वो भी दस्तूरे हिंदु में लिखी हुई है और ओटरों की जो हैसियत है वो भी दस्तूरे हिंदु में लिखी हुई ये लीडर लाख चोकी पे बैठे हैं दस्तूरे हिंदु में इनकी हैसियत सिर्फ चोकीदार की है और आप लाख जमीन पे बैठे हैं दस्तूरे हिंदु में आपकी हैसियत जमीदार की है और जमीदार ही तै करेगा कि उसका चोकीदार कैसा होना चाहिए अब सेलेक्शन आपके हाथ में है इस अलेक्शन का तै आपको करना है मुझे नहीं मालूम कि पीछले दो तीन अलेक्शनों में भाई नाशिर उस्ताद सहब आप से मिंती करते रहे आपके मसाइल की लड़ाई लड़ते रहे आपने उन्हें अपना अशिर्वाद नहीं दिया तो भी वो आपके लिए लड़ते रहे इसलिए कि लीडर लीडर होता है वो हार कर भी लीडर होता है और जीट कर भी लीडर होता है और अगर बत्किस्मती से हार गया तो आपकी खुश्मकिस्मती के रास्ते भी वो खोलता इनका चेहरा, इनका चरित्म, इनकी अच्छाई बुराई सब आपके सम्ने है आपको कमस्कम इस्पार, इन्हें एक मरतबा अपनी किस्मत आजमाने का मौका मर दीजिए, आप अपनी किस्मत आजमाने का मौका दीजिए एक मरतबा आप अपनी किस्मत आजमा कर, चौकी के इस चौकीगार का भी अच्छी तरह टेस्ट कर लिए जो चेहरे से खोबसूरत है, सेहत से सेहतमंग है, दिमाग से रोशन है, दिल से फरास है और जजबात से आरी होकर आपका खादिम है, एक बार मैं आप से इनकी खिद्मत करने का गिल अपील करना हूँ, मैं सियस्ट में बड़े उतार चढ़ाओ देख चुका हूँ, मुझे आज किसी के खिलाब बोलने की ज़रूरत नहीं है, बलकि इनके लिए ओट बांगने की ज़रूरत है, जिसके लिए मैं आपके पास आगा। हाँ, गुर्मी भाई ने एक बात कही थी कि वसूलों के लिए टकराना ज़रूनी है, तो हमारे मुल्क के आजाद हिंदुस्तानियों का जो असूल कैई हुआ है तस्तूर हिंद में, वो ये है कि किसी को ये हग नहीं पहुंचता, कि किसी के धरन करम में वो इंटरफेयर करे और हर मजब के मानने वाले को ये हग पहुंचता है कि आजादी के साथ वो अपने मजब पे अमल करें, उसका परचाल करें, उसका परसाल करें और किसी को यह हग नहीं पहुंचता कि आजाद हिंदुस्तानियों की जुबान काटी जाए किसी को यह हग नहीं पहुंचता कि आपके गले से निकलने वाली आवास को दबा दिया जाए हिंदुस्तान में जब भी ऐसा कोई लीडर करता है या कोई पार्टी करती है या कोई आज आपके सामने हम करनाटका को सिर्फ रखकर बात करना चाहते हैं आपके सामने करनाटका की स्यासी तस्वीर है इसी करनाटका को नफरत की लिबार्टी बनाकर नफरती लोग कामियाभी चाहते हैं पहले नफरत की और मुस्लिम दुश्मनी की लिबार्टी बनी गुज्राती वो सेक्सेस हुए वहाँ उसके बाद मुस्लिम जुश्मनी की लिबार्टी बनी हमारे सुबा उत्तर परदेश में और योगी के ऐसा ढूगी जो कुछ कर रहा है वापके सामने उसके बाद साउथ में इन नफरत बाजों के पैर जम नहीं रहे थे तो इन्होंने साउथ में आपके सुबा करनाटक में को चुना और यहां नाटक करने आगे आपको याद होगा मुदी जी तो जहां भी जाते हैं बनारस गये तो बोले गंगा महिया ने बुला जा करनाटक आए थे मुझे याद है पिछले जमाने में बेया उसी अलेक्शन के जमाने में कि मेरी मा कहती थी बच्पन में कि बेटा करनाटक जरूर जाना जबके उस वक्त ये मैसूर था करनाटक था ही नहीं तो बाराल जूटे से उम्मीद भी आप क्या कर सकते हैं ये जूटा तो गिनीज बुक में जूटों के शहंशा के हैं इसे से अपना नाम लिखवा चुका है हाँ, मैं ये नहीं कहता कि हमेशा जूट बोलेगे एक बार ये सच भी बोले 2014 और आप इनके सच के जहांसे में आ गए और देश को इन्होंने भरबाद कर दिया एक सच ये बोले थे 2014 वो सच अमालूब नहीं आपको याद है या नहीं मैं आपको याद दिला दो इन्होंने अवाम की सिंप्रेटी हासिल करने के लिए अवाम से कहा था भाईयों वैनों मैं चाय बेचने बाद है आपको दुलार आ गया प्यार आ गया आज मोदी जो डिक्टेटर्शिप कर रहे हैं या बीजेफी तो हिंदुस्तान में नफ्रतों का की आग लगा रही है उससे हिंदुस्तान के ओटर कम जिमादार नहीं है आपको उस पे रहम आगे आपको उसको प्राइमिस्टर बना दिया उसने क्या किया वो कह रहा था मैं चाय बेचता था आज क्या किया उसने देश बेचा अडानी को बेचा देश के एरपोर्ट बेचे देश की रिल्वे बेचा आपका मान सम्मान बेचा आपकी आजादी बेचे और आज आपके सामने सारी बरवादी है अगर आपको ऐसे ही चाय बेचने वाले प्रहम आया था तो आप यहां ठेला पे केला बेचने वाले भी तो है भाई अच्छा उन्हें भी नहीं किसी पान बेचने वाले को बना दिया होता प्राइम निस्तर कम से कम पूछ के तो चूना लगाता इस आदमी ने तो बिला पूछे हुए पूरे देश को चूना लगा दिया है आपके मसाइब उठाने के लिए पीठ पे लाठी खाने का हौसला होना चाहिए इसलिए कि जब किसी कौम को कोई डिक्टेटर गुलाम बनाने की नियत रखता है तो उस कौम को आजादी दिलाने वालों की पीठ पे लाठी बरसाता है उस कौम की आजादी दिलाने वाले लीडर को जेल में ठूसता है उस قوم की आजादी दिलाने वाले लीडर की हत्या करता है उस قوم की आजादी दिलाने वाले के बाल बच्चों का इगवा करता है उस قوم को आजादी दिलाने वाले की इज़त को बेज़ती बे तब्दील करता है ये माब लॉंचिंग क्या है? ये हिजाब का मसला क्या है ये C.A. क्या है ये N.R.C. क्या है ये 4% जनता दल दे मैं चुकि जनता दल की हमायद में आया हूँ और इछली आया हूँ कि मैं बाकाइदा All India Senior Vice President of जनता दल की हिश्चे से आपको एडिल्स कराओं मेरा फर्ज बनता है कि मैं अपनी पार्टी को जिदो आले की आपसे अपी ही करो हम नेकोबत हुदूर को समझाए जाएंगे मानो ना मानो जाने जहां अफ्तियार है अफ्तियार आप ही कहे चुनना आप ही को मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि क्या कबरुल इसलाम भाई के अल्ला उन्हें जन्मेत अता फर्माए था वो इन लीडर थे मगर उसके बाद क्या कोई लीडर आपको मिला क्या इस शेहर को गयादत की ज़रुत नहीं है क्या इस शेहर में मजबूत गायद नहीं चाहिए क्या इस शेहर में कबरुल इसलाम के खाबों की ताबीर नहीं चा पूरी टाकत के साथ नासर उस्ताथ को जित्वाने की पोशुश करें। मैं मोटी-मोटी बाता हैं आपसे कर रहा हूं, वक्त कम है, एक पांच मिनिट में अपनी बात को और समेट हूंगा। देखिए, आपका ओट, यह जो माम-लिंचिंग हो रही है, यह ओट की वज़े से हो रही है। यह जो इंसानियत गारत हो रही है, यह ओट की वज़े से हो रही है। क्यों? आप ओट की हैसियत को समझें। जब तक आप ओट नहीं देते और आपका ओट मददान के पेट में नहीं जाता तब तक न वो मुश्कुराता है ना हसता है ना रोता मगर जब ओट चला गया ओट पेटी के पेट में तो उसके बाद जब निकलता तो वो साइलेंट नहीं निकलता वो जब निकलता है तो आग बनके भी निकलता है जो पूरे सूबे को पूरे देश को जलाने की हैश्चित रखता है और पानी भी बनके निकलता है जो लगी को बुनाना किया इसे बढ़ता आपके ओड के पेट से क्या क्या निकलता है आपके ओड के पेट से नफरत भी निकलती है महबब भी निकलती है आपके ओड के पेट से गरीबों को कबरस्तान भी पहुंचाया जाता है और कबरस्तान के मुर्दों को जिन्दा जरके हिंदोस्त पहुंचा है करता है आपके ओड़ की कीमत आपके ओड़ से मेरे भाई क्या क्या निकलता है आपके ओड़ से सिर्फ एक एमेले निकलता है आपके ओड़ से आपके खेंट की हर्यानी निकलती है आपके ओड़ से आपके खेंट का पानी निकलता है आपके ओड़ के पेट से निकल कालिज निकलता है आपके और के पेट से इंजिनिरिंग कालिज निकलता है आपके और के पेट से साइंटिस्ट निकलता है आपके और के पेट से मदर से निकलते है आपके और के पेट से रिजरवेशन निकलता है आपके और के पेट से इंसानियत निकलती आपके और के पेट से हैवानियत भी निकलती, आपके ओट के पेट से शैतनियत भी निकलती, आपके ओट के पेट से इंसानियत का रहनमा भी निकलता है, और इंसानियत को लूटने वाला डाकू भी निकलता है, आपके ओट के पेट से एक आजाद लीडर भी निकलेगा, और आपने ओट द ओट पीकने की चीज़ नहीं है आजकर हमारे हाँ एक जहन बन गया है ओट के लिए नोट चाहेँगे नोट के बगएर ओट नहीं देंगे कसम खुदा की अपने नोट से हरामकारी है यह अपने बाल बच्चों का मर्डर कर दे वाली बात है आपको नोट लेके ओट नहीं देना है अपने बच्चे को सर्विस दिलाने के लिए ओट देना है अपने बच्चे को तालीम दिलाने के लिए ओट देना है अपने बच्चे को जिन्दगी बेदर बनाने के लिए ओट देना है अपने कारोबार की रक्षा सुरक्षा के लिए ओड़ देना है अपने शहर की उनदीफ परगती के लिए ओड़ देना है अपने अलाके की खुशाली के लिए ओड़ देना है बरबादी को खदम करने के लिए ओड़ देना है जिहालर को ख़दम करने के लिए और्ण देना है विवान शहर को जंगल मंगल बनाने के लिए आप को ऊठ देना है और की हिसियत को अपनी पहिचान लिए इसलिए कि आप से बेदर इस देश को न कोई बनाने वाला हो सकता है ना आप से ज़्याद़ प्तर इस देश को कोई बरबाद करने वाला हो सकता है इसलिए कि ओढ़ी के पेट से बरबादी भी निकली है और ओढ़ी के पेट से आबादी भी निकली है फैसला हाँ को करना है आज आकर वो तड़ी पार गुजराग का टकला आकर के यहाँ बोल गया कि हमने मुसल्बानों का चार परसेंट रिजर्वेशन खतम कर दिया अरे वीमान तूने तो पूरे हिंदुस्तान की आबरू खराब कर दी तू तो गुजरात का भगवडा तेरे उपर तो केसेस सिर्फ मुसलिम माफिया दिखाई दे रहे सिर्फ मुसल्बान खराब दिखाई दे रहे तुम्हें इंदुस्तान में और कोई चेओ उचका चोगिदार नहीं दिखाई दे रहे इसलिए मैं आप से गुजरिश करना चाहूंगा और बड़े अदब से गुजरिश करना चाहूंगा कि आप बहुत समझदारी के साथ इस शहर को एक जमामर्द लीडर दे जिए संबली में जाकर अपने मसाइल को उठ्रने वाला लीडर दे जिए जिसका नाम है नासिर उफ्थार खुदा हापुदा